So now NBCC India limited, अब देखिए 88.39 का प्राइस आ चुका है, चार परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिल रही है। एंड मैं बहुत ही खास बात है आपके सामने रखना चाहता हूं NBCC इंडिया को लेकर। देखिए पूरे पीएसयू पैक में लगातार बिकवाली चल रही है एंड उस चक्कर में ये Stock पिस रहा है, ध्यान रखिएगा। अदरवाइज फंडामेंटली अगर आप देखें तो एक अच्छा Stock हमें देखने को मिलता है पहली बार। एंड यकीन मानिए पीएसयू का ये हाल हो चुका है कि एक जनवरी यानी कि ईयर टू डेट की बात करेंगे, एक जनवरी को जो प्राइस था चौवन रुपए सत्तावन पैसे था। एडजस्टमेंट के बाद बता रहा हूं, यहां पर आपके सामने एडजस्टमेंट के बाद है, बोनस एडजस्टमेंट के बाद प्राइस है चौवन रुपए सत्तावन पैसे। हम है 88.39 पर। ये लगातार ये Stock चला, उसके बाद एक बहुत अच्छा खासा डाउनसाइड हमें देखने को मिल रहा है। मोस्टली उस एक तारीख और अभी के प्राइस में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं रह गया है। बहुत सारे पीएसयू स्टॉक्स एक तारीख के प्राइस को तोड़कर भी नीचे चले गए हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो मोस्टली पीएसयूज क्या कर रहे हैं, ये आपका यहाँ पर इंटरिम बजट, ये आपका यहाँ पर इलेक्शन, ये यहाँ पर आपका फुल बजट, उससे पहले का जो प्राइस था वहां तक जाने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें इरकॉन सबसे बड़ा नाम है, इरकॉन जो है वो सबसे बड़ा नाम है। दूसरा यहाँ पर आपको nbcc दिख रहा है, कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है। और भी बहुत सारे नाम है। सेल देख लीजिए, बहुत दिक्कतें हैं पीएसयू के अंदर, बहुत बड़ी बिकवाली चल रही है, मोस्टली लोग ट्रैप हो चुके हैं, ये बात तो क्लियर है। अब मैं आपको थोड़ा सा मार्केट के बारे में बता दूं, क्योंकि ना यहां पर अगर मार्केट टूटता है ना तो उससे पहले पीएसयू टूटने लगता है। सबसे पहले इंडिकेशन आपको मिल जाता है पीएसयू से। एक बार पीएसयू टूटने लगा ना नौ, साढ़े नौ, दस बजे तक, समझ आइए मार्केट गया है यहाँ से। एंड वही आज की डेट में हुआ, पीएसयू में जैसे बिकवाली शुरू हुई, वो किसी भी Stock को उठा के देख लीजिए, चाहे आप रेडा को देख लेंगे, इरकॉन को देख लेंगे, हुडको को देख लीजिए, जहां भी बिकवाली देखने को स्टार्ट मिल गई ना एक दो Stock में, समझ जाइए मिड कैप के अंदर बिकवाली आने लगी है। और मिड कैप के अंदर आने लगी, उसके बाद सीधा निफ्टी के अंदर असर पड़ने वाला है। वही चीज है। अब निफ्टी की जो क्लोजिंग है ना बहुत खराब होने वाली है, बहुत बहुत बहुत। अभी मुश्किल से आधा घंटा, आधा घंटा, एक घंटा है। एंड यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर चौबीस तीन सौ के नीचे हम फिसल चुके हैं। चौबीस तीन सौ बहुत बड़ा एक है, जिस तरीके से मैं आपके सामने ट्रेंड लाइन बताऊं तो ना, ऐसी चैनल होता है, निफ्टी उसके बीच में चल रहा, वो चैनल का जो है ना उसके ऊपर था, ये चैनल की लाइन टूट गई है, जो कि नहीं टूटनी चाहिए। ये अपर जो ट्रेंड लाइन है वो ब्रेक हो गई है। चौबीस तीन सौ पर वो लेवल था एंड हम उसके नीचे काफी ज्यादा है, दो सौ रुपए नीचे। तो वही मैं आपको बता रहा हूं कि काफी निगेटिव क्लोजिंग हो जाएगी अगर चौबीस तीन सौ के नीचे क्लोज होता है निफ्टी तो। अब एक घंटे में तस्वीर बदल गई तो बदल गई, अदरवाइज ये क्लोजिंग बहुत खराब हो रही है, ये ध्यान रखिएगा। एंड अगर ये रहता है तो और यहाँ पर निफ्टी गिर सकता है। मंडे के दिन अगर यहाँ पर जो है ना चौबीस तीन सौ के ऊपर नहीं निकल पाए, क्लोजिंग नहीं दे पाए, तो ये पक्का हो जाएगा कि निफ्टी के अंदर लगातार बिकवाली रहेगी। ऐसे में पीएसयू के अंदर बिकवाली रहेगी। सिंपल सी बात है, दोनों एक दूसरे को मैच करते हैं। अगर निफ्टी टूटेगा पीएसयू में दम नहीं आएगा, सिंपल सी बात। एंड मैं, मैं आपको बताऊं कि मोस्टली जो हाउस होल्ड है ना, हाउस होल्ड इनकम है, वो पड़ी है मार्केट के अंदर एंड मोस्टली वो पीएसयू के अंदर, यानी कि मोस्टली जो घर वाले लोग हैं, मोस्टली जो घर है वो अभी इस मार्केट के अंदर ट्रैप है, हायर साइड ट्रैप है। फिर चाहे आपने पाँच लाख लगा दियो, पचास हजार लगा दियो, पाँच हजार लगाए हो या पचास लाख लगाए हो पीएसयू के अंदर, आपको यहाँ पर ना बड़ा लॉस देखने को मिल रहा है। यानी कि मोस्टली जो घर वाले लोग हैं, जितने भी यहाँ पर ना मार्केट के अंदर पैसे डाल दिए, अपनी सेविंग को डाल दिए, वो अभी लॉसेस में रिकवर होगा या नहीं कोई कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता, क्योंकि यहाँ ना बेवकूफीपन चल रहा था। अब अगर आप देखेंगे 88, 90, कल 92 का प्राइस था, ठीक है, 92.27 रुपए का प्राइस था, लगातार ये एनबीसीसी टूटे ही है। आप देखेंगे कि कितना वॉल्यूम है, कितनी डिलीवरी क्वांटिटी, 35% की तो डिलीवरी क्वांटिटी, ऐसा थोड़ी कि 60% की डिलीवरी क्वांटिटी हो रही कि नहीं भाई एनबीसीसी सस्ता हो रहा है चलो खरीद लेते हैं। तो भाई इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है, किसी के पास नया पैसा नहीं है, मोस्टली पीपल्स के पास नया पैसा नहीं है, जो प्रॉफिट बुकिंग कर चुके थे उनके पास है लगाने के लिए, लेकिन वो जिस लेवल पे लगा रहे हैं वहाँ से लॉस हो रहा है। तो अभी किसी की दम नहीं है, कोई पैसा डालने के लिए तैयार नहीं है, वो सीधा सीधा आपके सामने इंपैक्ट देखने को मिल रहा है, ये डिलीवरी क्वांटिटी आपको दिखा रही है। अब बात करते हैं कितना स्ट्रॉन्ग है कि आपका जो है ना ये गिरावट झेल रही है स्टॉक। तो देखिए ये सारी चीजें ना जब ये इसके ऊपर जब आते हैं ना, जब पैसे की सेलिंग होती है भाई, जब बिकवाली आती है ना मार्केट के अंदर, ये कुछ काम नहीं आता, ये फैक्ट है। ये आपको ना सस्ते होते हुए दिखाई दे, एंड जब सस्ते होते हुए दिखाई देते हैं तब यहाँ पर पैसा फेंकने की बारी आती है, और वो करते हैं वो लोग काम जो बहुत ही यहाँ पर जो है ना एक्टिव रहते हैं मार्केट के अंदर। बिकवाली आ रही है, ठीक है, स्टॉक गिर गया बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, वो देखते हैं फंडामेंटल सस्ते हो चुके हैं, भाई डाल दिया पैसा। मोस्टली पीपल उस वक्त यहाँ पर जो है ना सेल करने के लिए भागेंगे, वो बाई कर रहे होंगे। वही चीज यहाँ पर देखेंगे, अगर पचपन का पी रेशियो आ चुका है एनबीसीसी इंडिया के अंदर, 73.65 का यहाँ पर जो है इंडस्ट्री पी है, अंतर देखने को मिला, कंफर्ट देखने को मिला, अच्छा खासा कंफर्ट देखने को मिला। प्राइस टू बुक वैल्यू आपका आ चुका है 9.78 टाइम पर, अपने बुक वैल्यू से 9.78 टाइम ऊपर वर्क कर रहा है ये स्टॉक। कोई दिक्कत की बात नहीं है, बहुत कोई बड़ी दिक्कत की बात नहीं है। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि एनबीसीसी इस सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी है, लेकिन बस एक ही चीज पर ध्यान देना है, ये Q2 के नंबर्स, क्या ग्रोथ आ रही है? ग्रोथ की बात नहीं है, बात इतनी सी है कि आपके सेल्स से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। आपकी सेल्स जो है ना इस सेक्टर की सबसे बड़ी सेल्स है, ना डीएलएफ के पास है ना किसी के पास है, किसी के पास ये सेल्स है ही नहीं। ग्यारह हजार करोड़ के आसपास की सेल्स है, बट प्रॉफिट के नाम पर कुछ नहीं है, चिल्लड़ है, चिल्लड़। इसीलिए मैं आपसे कहता हूं कि यहाँ पर ना ये एक्सपेंसेस कट करना स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप देखेंगे जून का क्वार्टर देख लीजिए, उन्नीस सौ अठारह करोड़ की सेल्स है, खर्चा है अठारह सौ इकसठ करोड़, बीच बचाव में बचा क्या आपका सत्तावन करोड़ रुपए, टैक्स वैक्स काट के आपके हाथ में आया कितना, तो यहाँ पर अर्निंग पर शेयर कितना बढ़ेगा। कम प्रॉफिट में अर्निंग पर शेयर नहीं बढ़ता है उतना। हम लोग को चाहिए जबरदस्त यहाँ पर अर्निंग पर शेयर, ताकि जबरदस्त तरीके की ग्रोथ आए। एंड वो तभी हो सकता है जब एनबीसीसी के मैनेजमेंट एक्सपेंसेस को कट करे, कैसे भी कर कर अपने जो है खर्चे को यहाँ पर मैनेज करे, जिस तरीके से संवर्धना मदरसन सुमी के अंदर हुआ है, खर्चे मैनेज किए गए एंड उसके बाद देखिए तेजी हुई। एंड उसके बारे में मैंने अस्सी रुपए पर बात करी थी कि इस तरीके की अगर मैनेजमेंट करेगी ना, उनकी उनकी भी सेल्स ऐसी थी, उसी सेक्टर की सबसे बड़ी सेल्स थी, एक लाख करोड़ की सेल्स थी, बट प्रॉफिट के नाम पर एक हजार करोड़ भी नहीं था उस वक्त। वही चीज एनबीसीसी इंडिया के अंदर है, मैनेजमेंट जैसे ही एक्सपेंसेस को यहाँ पर ना मैनेज करना स्टार्ट कर दे, संभालना स्टार्ट कर दे, एनबीसीसी उड़ने लगेगा। समझ रहे हैं ना इस बात को। एंड तभी इसके अंदर एक एक्सट्रीम ग्रोथ आ पाएगी, अदरवाइज अगर ऐसे ही चलता रहा ना तो घंटा कोई ग्रोथ नहीं आने वाली है, ये तो क्लियर है। चाहे आप कितना भी लीडर बने रहिए, फिर आपका स्टॉक गिर ही जाना है। अभी अगर आप बात करेंगे तो क्या देखने को मिला है भाई, R S I, R S I and last R S I यहाँ पर बता रहा है कि आप आ चुके हैं अट्ठारह के लेवल पर, वैल्यू पर, ठीक है। आरएसआई की वैल्यू अट्ठारह की है, आप बहुत ही ज्यादा ओवरसोल्ड जोन में है यहाँ पर, इस प्राइस पर 81.31 पर बहुत ही ओवरसोल्ड जोन में है। खरीदारी आनी चाहिए यहाँ पर, एक बार तो मूव आने चाहिए, आएगा या नहीं आएगा पता नहीं, बट अभी यहाँ पर जो है ना आपके सामने अठहत्तर का बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, यानी कि यहाँ से दस रुपए का अंतर है इसमें, इस लेवल के अंदर एंड आपका जो करंट प्राइस दस रुपए अगर और गिर जाता है, ये हाईली ओवरसोल्ड जोन में आ जाएगा बॉस, खरीदने का बहुत अच्छा स्टॉक हो जाएगा अगर ये अठहत्तर रुपए पर मिल गया। लेकिन बात इतनी सी है कि आपने पैसे तो डाल दिए, ओवरसोल्ड जोन में भी है, लेकिन मार्केट नहीं रुक रहा है, मार्केट गिरा जा रहा है। प्रॉब्लम बताया क्या हो गई है, स्टॉक्स गिर गए, निफ्टी गिरा नहीं था, अब निफ्टी गिर रहा है, स्टॉक्स भी गिर रहे हैं। ये दिक्कत वाली बात थी, निफ्टी को चढ़ाए जा रहे थे, सट्टा लगाए जा रहे, लगाए जा रहे, इवन पीएसयू के अंदर सट्टा मैंने तो बहुत ही रोका आपको, आप कह ही नहीं सकते कि आपने रोका नहीं है। मैंने हर लेवल पर आपको बताया कि निकल जाओ, ये फुल बजट के बाद निकल जाना है, सबको निकल जाना है, कब एंट्री करनी है, कब एग्जिट करना है, सारी चीजें आपके सामने क्लियर थी। बट अभी अगर आप देखेंगे चलो ठीक है हो गया, यहाँ पर अगर आपके सामने जो एक देखने को मिल रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट रेंज क्या होगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट रेंज होगी आपकी यहाँ पर 68 59, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये इसीलिए कि आपका जनवरी से स्टार्ट होता है, फिर ये बजट के टाइम यहाँ तक जाता है यानी 120, उसके बाद नीचे आता है, यहीं से सपोर्ट लेता है बॉस, ठीक है। तो वो ना ये इंपॉर्टेंट जगह है। पहले आपका जो है 78, और अगर 78 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया तो फिर दस रुपए और गिरना यहाँ पर जो है ना लगता है, लेकिन इससे ज्यादा गिरावट ना लग नहीं रही है। अगर और गिरता है ना तो ये इतना सस्ता होगा कि अगले कई सालों के लिए, जो हम कोविड के टाइम देख रहे थे ना कि ये मिल जाता ना मेरा दस साल का हो जाता, ये मिल जाता ना मैं बीस साल अगर रख लेता, इतना सस्ता प्राइस, बीस बीस रुपए वाले स्टॉक यहाँ पर जो है ना दो दो सौ रुपए हो गए, बी दो सौ वाला यहाँ पर दो हजार का हो गया। तो ऐसी चीज यहाँ पर ना आपके सामने देखने को मिल रही है। अभी क्या है कि पैनिक सेल है, अब यहाँ पर ना आपको बुद्धि चलानी पड़ेगी, दिमाग लगाना पड़ेगा, डर खत्म करना पड़ेगा, तब जाकर कुछ काम होगा। तो ध्यान रखिएगा, पैसे बचते नहीं है जेब में, फालतू में खर्च ना करें इधर उधर, लिस्ट बनाएं। अगर NBCC इंडिया आपके पास है, अगर आपको ये लेवल देखने को मिलते हैं, आपको मन है कि पैसे लगाए जाएं तो आप लगाइएगा, क्योंकि कितना सस्ता हो जाएगा ये किसी को नहीं पता भाई। लेकिन अगर बहुत सस्ता हो गया तो वो buying भी आ जाएगी तुरंत, क्योंकि वो किसी ना किसी के रडार पर रहता है। तो ये बात क्लियर है। आपका काम है, आपके लेवल आ गए, बस आपने पैसा डाल दिया, सिंपल सी बात, बस इससे ज्यादा काम नहीं है। लेकिन हाँ, पैसा इतना बचा के रखिएगा कि मार्केट के अंदर कुछ ऐसी घटना घट जाए, बुरी तरीके से यहाँ पर जो है ना टूटे, क्योंकि अपने को नहीं पता मार्केट में क्या चल रहा है, किसी को नहीं पता कि अंदर की खबर है क्या है। वो पैसा ना, कुछ पैसा बचा के इतना रखिए कि जब एक्सट्रीम फॉल हो जाए अचानक से कि अरे भाई भगवान ये क्या कर दिया, ये क्या हुआ, तो वो ना उस वक्त पैसे डालने के लिए आपके पास पैसे हों। बस इतना पैसा आपको अलग साइड में रखना है। बाकी जब आपके लेवल मिले तो आपको यहाँ पर पैसा डाल देना है, लेकिन कुछ पैसा उस समय के लिए बचा के रखिए कि बाई चांस कोई बहुत बड़ा क्रैश आ गया मार्केट के अंदर तो वो पैसा डाला जाए, क्योंकि कोविड के टाइम कोई खरीदारी नहीं कर पाया। जो पुराने लोग थे जिनको एक ना समझ में आती थी कि इतना सस्ता हो गया अब तो यहाँ पर ना डाल नहीं था, होने को तो सात हजार से पांच हजार भी हो सकता है, लेकिन कुछ लोगों ने डाला ना क्योंकि उन्हें पता है कि भाई इतना सस्ता हो गया, मैं यहाँ पर डाल देता और सस्ता होगा, लोग और भी डालेंगे, बस इतनी सी बात है, वो आएगा ऊपर मेरा प्राइस, इतनी सी बात है। सो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आया होगा NBCC इंडिया के बारे में। एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिए, खुद की स्टडी करेगा उससे बेहतर कुछ भी नहीं है, खुद की स्टडी मस्त है। तो आप दीजिए वीडियो देखेंगे बहुत धन्यवाद दोस्तों।